हलो गूर्णिंग स्टुदेंट्स मैं हूरव इक्मार सक्षेन आपका अपना प्यारा चैनल नंबर वन क्लासे में स्वागत है आज हम लोग टॉपिक लेकर आएं डिस्पर्शन ओफ लाइट तो ध्यान देजिए लगताज इस प्रकार से हम लोग यूनिट नंबर फो डैट लाइट के बारे मम लोग लगता ज़ें चैसा करते आ रहे हैं उससे पहले तोल इंटरनर रिफ्रेक्शन तेखा घ्राइउ इस लिफ्रेक्शन और उसने लोग अपर चीजों को हमने लेकर मंगनतिये तो क्या होता है योbas लिफ्रेक्शन दैंग कईसिग सारे चीजों पाँ किया होता हुमने देखा होगा अगर आप नहीं देखें हैं तो आप आप डिस्क्रिप्टर में जा कर हमारे चैनल पर जाकर प्लेडी समने अगहालोग तोपीक आपको अगह अगहाएं प्लेडी स्वास्फिज्वी निआ ऐस hr बिहार SBT Slavers के अंसार आपको सारा मिल जागा ठीक है तो फिलहाल हम बात करते हैं dispersion of light to dispersion of light क्या है तो dispersion of light क्या है मानले जी आपके पास कोई white light है ठीक है एक example को हम समझते हैं ठीक है मानले जी मेरे पास अभी एक light है ठीक है अभी आपको दिख रहा होगा यह है प्रिज्म से पास करते हैं ध्यान दिजे इस white light को जब हम prizm से pass करेंगे तो ये क्या होगा ये जो है साथ अलग-अलग color में दिखेगा कैसा दिखेगा? 7 जो है अलग-अलग color में देखेगा लेकिन फिलहाल तो ये white है, light क्या है ये तो आपका जो है light जो है ये फिलहाल तो white है आपको दिखने लाइट जो है वाइट लाइट जो है जब प्रिज में से पास किया जाता है तो साथ जो है अलग अलग कलर में जो दिखाई देता है उसको हम लोग बलते हैं डिसपर्शन ओफ लाइट ठीक है लाइट जो है जब प्रिज में से पास किया जागा तो यह जरूर वाइट है लेक सब्सक्राइब बताएंगे साथ कौन कौन सा है और सब्सक्राइब करके सारे सहीं को देखेंगे तो फिलहाल जो है आप समझ लिए dispersion का मतलब white light का जो है साथ अलग-अलग color में जो है बिखेरना साथ अलग-अलग color में जो होना उसी को अम लोग बोलते है dispersion of light चलिए हम आगे देखते हैं The dispersion of light is the phenomenon of splitting of beam of white light into its seven constituents color when passed through a prison तो dispersion of light क्या होता है जिस परकार से अभी आपको बता रहे थे dispersion of light क्या है यहां दिजिए हाँ पर word लिखा हुआ है when dispersion of light is the phenomenon of splitting of a beam splitting of a beam of white light ठीक है white light ठीक है माल लिजए आपके पास white light है into its seven constituent color white light का जो है साथ अलग-अलग color में जो है बटना उसको हम लोग बोलते हैं dispersion of light ठीक है ध्यान दिजिए यह जो है dispersion of light का मतलब साथ color ठीक है white light का जो है साथ color जो है मतलब अलग-अलग color में जो है बिभाजित हो ना जिसको हम लोग बोलते है dispersion of light यह जो है जब प्रिज्म से आप पास किजेगा या तो आप transparent medium से आप पास किजेगा तो यह जो है फेनोमेना को आप देखिएगा ठीक है आप जो है 9 में या 10 11 12 में जो है जब आप इसके बारे में लोग चर्चा कर रहे हैं चर्चा करेंगे ठीक है तो अभी जो है डिस्पर्शन अप लाइट किया है वाइट लाइट को सेवेन अलग-अलग color में जो है विभाजित होना जो है इसको जो है अजयक नूटन जो है डिस्काबर किया इट वाइड अजयक नूटन इन 1666 जब उन्हों ने जो है वाइट लाइट को रिज में से पास किया तो स्कृन पर उन्हों जो है साथ अलग-अलग color को अग्भा साथ अलग अलग कलर को देखा 1626 तिस्व में ठीक है 1626 में ध्यान दिजिए आजकЬ नूटन जो है फिजिक्स के लिए लाइट जो है Sir Isaac Newton के द्वारा जो है खोजा गया 1666 में उन्होंने क्या देखा कि उन्हों जो है आप जर्ब किया कि जब लाइट जो है प्रीज में से जब गुजरता है तो जो है seven अलग-अलग color में जो है split हो जाता है ठीक है यानि उन्हों ने कहा कि light जो है made up of seven seven different color सर आजक नूटन ने बताया कि light जो है साथ अलग-अलग colorों से जो है बना हुआ होता है ठीक लेकिन जो हम आपको बता दें light जो है seven color को ही consider किया जाता है ठीक है science में जो है कि seven color को ही consider किया जाता है वह color का नाम है जिसको shortcut में हम याद करने के लिए बोलते हैं यानि कि violet इंडिगो blue green yellow orange and red ठीक है यह जो है आपको बेवलेंद के इसका होता है red color का अब बेवलेंद कुछिएगा कि क्या होता है तो बेवलेंद क्या होता है उसको हम आगे समझते हैं ठीक उसको फर्मुला से आपको बताएंगा कि वेवलेंद क्या होता है फिलहाल जो है आप याद रखिए जिसका बेवलेंद ज्यादा होता है वो जो है हमें ज्यादा दूर से दिखेगा ठीक है जिसका वेवलेंद ज्यादा होता है उसे हम बहुत दूर से भी देख सकते हैं बहुत दूर तक भी देख सकते हैं जैसे में रेड कलर रेड कलर का जो है सबसे ज्यादा वेवलेंद होता है यही कारण है कि जो है हम लोग railway signal में है या हम लोग traffic signal में यह हम देजरे का सिंबोल देते हैं उससे में जो है रेड़ कलर को हम開ए उसके हैग से तरह हैं बॉस्ते ढ़ करते हैं तो रोड जो से किनार ने जो हैं सिंबोल लगर रहता थिक है जाएआए तरेल्वे लाएं के पट्री के जो है मघल में देखते होंगे सिरिंघिणैन जो देता है डेंजर निशान एक्वाएं क्वेन कि डूर से काफी दूर से डिख सकता है क्योंकि इसमें अगलेंद ज्यादा है सबसे कम जो है वेवलेंद होता है वाइलेट के पास इसके पास होता है वाइलेट के पास इसका वेवलेंद जो है बहुत ही कम होता है नैनो में ठीक है यानि कि वेवलेंद सबसे ज्यादा कम होता है वाइलेट को ठीक पहले इसका आप डिफिनिशन को लिख लिज को उपर ठीक है वेबलेंट depends on the refractive index वेबलेंथ किस पर depend करता है refractive index पर ध्यान से सुनिए color of light depend करता है wavelength of light के उपर wavelength depend करता है refractive index के उपर refractive index का formula क्या होता है speed of light in vacuum divided by speed of light in different medium जिस प्रकार से जो है हम last class में हम आपको जो है refractive index के बारे में हमने बताया था ठीक है refractive index के बारे में बताया था जब कोई मान लिजे light की जो है रे को हमने पास किया vacuum से मान लिजे हमने एर में पास किया ठीक है और उसके बार जो है कोई medium लिया मान लिजे हमने गलास लिया ठीक है या diamond लिया या यह हम दो दोनों का निकाल दिजेगा तो हो गkyo तो माइड यूट नहीं होता है याँ नहीं टीजेए of light in vacuum divided by speed of light in different medium ध्यान दिजें कई एक बाद mcq question में पुछता है कई एक बाद mcq question में पुछता है वाट is the formula for refractive index ठीक है आपको option देगा तूसरे में चोटा-चोटा बात को आपको ध्यान रखना है कई एक बाद जो है आप सोचते हों कि सर आप क्या two-person of light लेकर आया ही तो हम जानते थे क्योंकि 10 class हमने देखा है 10 class में पढ़ा है 11 में पढ़ा है 12 में बार बार पढ़ाके हम साथ वो color के नाम बता रही है इसाब जो हम पहले ही से जानते थे क्या आप बथा रहे हैं । छोटा-छोटा बात एक्जाम में आपको problem होता है इसलिए चोटा चोटा जो है जो चीज हम आपको बता रहे हैं उसको आप याद रखिए ठीक है कभी भी आपको जिन्दकी में काम आ सकता है कभी भी आपको जो है जो है ज्यादा सीखने की कोर्सिस नहीं करेंगे तब तक हम कुछ नहीं कर पाएंगे ठीक है बहुत सारे बच्छा लोग बोते हैं क्या सर आप सिलेबस से ज्यादा पढ़ा रहे हैं यह कर रहे हैं अश्युक्त बढ़ना ही है पास होने के लिए मत पढ़िए कुछ सीखने के के लिए पढ़िए ठीक है पास होने के लिए पढ़िएगा तो मतलब माक्स से आज कर कुछ मिलने वाला नहीं है माक्स से आपको कुछ करें नहीं मरेंगा ऩोटाज childish जो हे सिखने के लिए को चैज का सिखिने के लिए हमेशा ततपर रहे हमेशा जो है आपको आइसभी को छोटा बात्याइब कुने需 के नृट सिख लिए हुआ सबसे सीखेंगे कुछ ना Кुछ लेकिन सिखते रहेंगे ठीक है तो हमारा जो है यह तो हम अभी topic से भटक रहे हैं ठीक है हम फिर से topic पड़ाने ध्यान दिजिए तो topic क्या था wavelength लिएपन करता है refractive index पर ठीक है तो refractive index का formulaikan viacum divided by speed of light in different medium U inviting K forth atención अब ध्यान दिजिए ile OK F अब ध्यान दिजे, अगर velocity of light ज़्यादा होगा, तो wavelength भी ज़्यादा होगा, ध्यान दिजे, इस बात को जो है, समझ लिजे, अगर velocity of light ज़्यादा होगा, तो wavelength भी ज़्यादा होगा, अगर velocity of light कम होगा तो wavelength भी क्या होगा कम होगा समझें यानि कि color of light यह depend करता है refractive index पर यानि कि हम indirectly कह सकते हैं color of light is also depend on refractive index मालने जए exam में आप से पुछा color of light depends on wavelength of light refractive index of light both a and b none of these आप क्या मालिएगा तो color of light जो है दोनों पर depend कर रहा है refractive index पर भी depend कर रहा है और wavelength पर भी depend कर रहा है ठीक है तो यह जो है आपका हो गया dispersion of light ठीक है तो dispersion of light जो है हम लोग daily life में कहां देखते हैं सोच के देखे तो आप जो है मालिएगे कभी-कभी जो है जब बारिस होती है तो जब है हमारे sky में जो है rainbow निकलता है rainbow को देखें ठीक है इंद्रधनूस तो इंद्रधनूस में जो है साथ color होते हैं इंद्रधनूस में जो है साथ color होते हैं हलांकी जो है अरदनी धनुश जो है जो rainbow जिसको हम बोलते हैं वह जो है Sun light से बन रहा है स्ट यानि Sun light से जो है वो कैसा light है white है क्या है white है लेकिन हाँ पर सन लाइट साथ अलाग अलाग कलर में विभाजित हो रहा जिसको हम लोग बोलते हैं dispersion of light तो यह आपका example हो गया दूसरा जो है आप देखते होंगे घर में आपके पास cd-ud होगा cd तो जरूर देखे होंगे ठीक है पहले तो हम लोग फिल्म देखते थे cd लगा लगा कर अब तो जवाना बदल गया तो पर भी cd जरूर होगा ठीक ह तो cd में क्या होता है वहाँ पर आपको जो है अलग-अलग color दिखेगा ठीक है अलग-अलग color देखेगा because of dispersion of light के चलते हैं यह आपको अलग-अलग color क्यों दिख रहा है dispersion of light के चलते हैं यानि कि dispersion of light जो है हमारे दैनिक जीवन में जो है काफी important है बहुत माइने रखता ह बहुत ही माइने रखता है ठीक है तो आज के video lecture जो है छोटा जरूर था क्योंकि छोटा सा topic था फिर भी जो है बहुत सारे चीज को बहुत सारे जो आपको जिन्द्गी के लिए जो important चीज है हमने तयारी करके नहीं आया था लेकिन अचानक निकल गया वो जो है आपके जिन कुंटन का जो है कॉर्प स्कूलर ठीयोरी को लेकर आएंगे ठीक है काफी धमाकेदार है मज़ेदार है काफी इंट्रेस्टिंग है उसको हम लो देखेंगे आपको यह video lecture कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो कमेंट कीजिए शेयर कीजिए लाइक कीजिए तब तक के लिए हम विदा लेते हैं धन्यवाद